नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। लोक आस्था का महापर्व छठ शुरू हो चुका है और छठ का आज दूसरा दिन है। ऐसे में छठ व्रतियां लगातार गंगा स्नान को जा रही है और आज खरना का प्रसाद बनाने भी कई छठ व्रतियां गंगा किनारे जुटेंगी। ऐसे में बात करें दिल्ली की तो दिल्ली सरकार ने छठ व्रतियों को दिल्ली के सार्वजनिक घाटों पर छठ करने की अनुमति प्रदान कर दी है। ऐसे में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने यह बताया है कि दिल्ली के 800 घाटों को महापर्व छठ के लिए तैयार कर दिया है गया है और साथ ही साथ केजरी सरकार ने यह दावा किया है कि दिल्ली के घाटों की साफ सफाई हो चुकी है, दिल्ली के घाटों को छठ व्रतियों के लिए पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है। लेकिन ऐसे में दिल्ली की राजनीति अब गर्म होती हुई दिखाई दे रही है, जहां एक तरफ केजरीवाल सरकार ये दावा कर रही है कि दिल्ली महापर्व छठ के लिए पूरी तरीके से तैयार है, तो वहीं दूसरी ओर BJP लगातार केजरीवाल सरकार पर हमलावर होती हुई नजर आ रही है। बता दें कि दिल्ली में केजरीवाल सरकार और BJP के बीच की राजनीति लगातार गर्म होती हुई दिखाई दे रही है और कल ही BJP के सांसद मनोज तिवारी दिल्ली के एक घाट का जायजा लेने पहुंचे, जहां पर उन्होंने साफ-साफ दिखाया कि कैसे दिल्ली के पानी में जहरीला पानी मिला हुआ है। दिल्ली के पानी में फोम लगातार बनता जा रहा है, जो कि छठ व्रतियों के लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। ऐसे में मनोज तिवारी ने कल घाट का जायजा लेते हुए पत्रकारों से बातचीत के दौरान यह बताया कि दिल्ली के कोई भी घाट बिल्कुल सुरक्षित नहीं है। छठ व्रतियों के लिए सारे घाट खतरनाक है, क्योंकि इन घाटों पर जहरीला पानी बह रहा है। बता दें कि चार दिवसीय छठ के त्योहार का आज दूसरा दिन है। ऐसे में आज शाम व्रती खरना का त्योहार मनाएंगे। वहीं दिल्ली में छठ को लेकर राजनीति तेज हो गई है। एक तरफ केजरीवाल सरकार छठ घाट को लेकर बड़ा दावा कर रही है, तो वहीं विपक्षी BJP इन दावों को लेकर दिल्ली सरकार की पोल खोलने में जुटी हुई है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने बताया कि दिल्ली सरकार ने यहां 800 घाट तैयार किए हैं, जिससे कि लोग छठ पूजा के दौरान सूर्य को अर्घ दे सके। वहीं यमुना का जल गंदा होने की खबरों के बीच BJP ने दिल्ली सरकार पर हमला बोला है। दिल्ली सरकार की तैयारियों को लेकर उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि 2015 तक छठ पूजा के लिए केवल 80 घाट हुआ करते थे और वे आम लोगों के लिए नहीं थे, बल्कि भाजपा और कांग्रेस कार्यकर्ताओं की समितियों द्वारा चलाए जाते थे। हालांकि आम आदमी पार्टी के सत्ता में आने के बाद हमने तय किया कि लोग मोहल्ला स्तर पर सरकार की मदद से समितियां बना सकते हैं और घाट को तैयार किया जा सकता है। इसी बीच नहाय खाए के दिन एक नया विवाद सामने आ गया। पहले दिन गंदे और जहरीले पानी में छठ व्रती महिलाओं की कालिंदी कुंज में यमुना किनारे डुबकी लगाती तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गए। विपक्षी BJP ने ऐसे हालात के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया है। वहीं आपके नेताओं ने दावा किया है कि हरियाणा और यूपी की ओर से छोड़े गए अशोधित जल के कारण नदी में पानी पर झाग तैरते हुए नजर आ रहे हैं। नदी में प्रदूषण का मामला सामने आने के बाद दिल्ली BJP के पूर्व अध्यक्ष व सांसद मनोज तिवारी ने arvind kejriwal सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि यह छठ मनाने वाले पूर्वांचलियों के साथ धोखा है। उत्तर पूर्व दिल्ली के सांसद मनोज तिवारी ने हाईकोर्ट से इस मामले में स्वतः संज्ञान लेने की भी अपील की है और दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी तय करने की मांग भी की है। बता दें कि लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर दिल्ली की राजनीति तेज हो गई है। अब आप और BJP के बीच राजनीतिक घमासान शुरू हो गई है, जहां एक तरफ आप ये दावा कर रही है कि दिल्ली के 800 घाट बनकर छठ व्रतियों के लिए तैयार हो चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ BJP आपकी पोल खोलने में लगी हुई है। बता दें कि कल यानी सोमवार को भाजपा के सांसद मनोज तिवारी छठ घाट का जायजा लेने पहुंचे, जहां पर उन्होंने छठ घाट की स्थिति देखते हुए आप सरकार की पोल खोली और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट से यह अपील भी की कि जल्द से जल्द केजरीवाल सरकार पर एक्शन लेते हुए केजरीवाल सरकार को दिल्ली से बर्खास्त किया जाए। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।